All my dear brothers, sister and family, viewers of YouTube, Facebook, WhatsApp, Instagram, सब के लिए निवेदन है मेरा, सोच मात सुरू करो, इदर अदर भाग मात पलवाहिन में जैन करो. कितना मुसीबते जिल रहा हो, लड़की का शादी, लड़का का भुष से, माकान बनाना है, गारी खरिदना है, अपना मन पसंद जाएगा घूमना है, सम्मान का साथ जीना है, तो एक साल नीद चायन को जागो तुम, पलवाहिन सफल बिना भागो तुम, सफलाता कौन छीने तुम से, हम तो चाहे पलवाहिन में काम करके हसिल बनो तुम, मैं तो चिला के बोलूँगा, इदर दर मौत भागो नकरी का तलास में, गुलामी का जिन्दगी से बाचतुम, समाई को बरबाद नहीं करके आजाओ पलवाहिन में, वादा करता हूँ आज नहीं, तो कल एक सल और दो सल में मालूम होई जाएगा, दोस्तो निटारक में आजाओ, निटारक को सीख लो, अच्छा से समझो, दोस्त रिलेटीब को समझाओ, उनको भी ले के आओ, मिल जूल के काम करो, या यह अपरचुनिटी है, जुरूर आपको सक्सेस मिलेगा, लगे रहो, बाने रहो, बुद्धी से काम करो, अलवेज प अच्छी जॉब लग जाए, लेकिन जिसने भी यह सिस्टम बनाया ना, उसको मैं दिल से सलाम करता हूँ, वाह, क्या सिस्टम बनाया नौकरी का, यह लोग जिन्दगी भर उसे में उलज कर रह जाते हैं, कभी बाहर ही नहीं निकल पाते, कभी नहीं, जब बच्चा पैदा होता है, तब से यही रट लगाया जाता है, कि मेरा बेटा डॉक्टर बनेगा, इंजिनियर बनेगा, सरकारी नौकरी करेगा, यह बनेगा, वो बनेगा, लेकिन किसी ने कभी कहा ही नहीं, कि मेरा बेटा अमीर बनेगा, बच्चपन से लिके आज तक घर में समाज में 22 सालो तक इसी बात का इंतजार रहता है कि मेरे बेटे को कोई कमपनी अच्छी जॉब दे दे लेकिन एक बार किसी ने नहीं बोला कि मेरे बेटा एक कमपनी खोलेगा और लाखों लोगों को जॉब देगा उसे किसी ने कभी कहा ही नहीं कभी नहीं तो फिर कैसे कोई अमीर बनेगा यार जिसको कभी वो माहौल ही नहीं मिला जिसके दिल में सपनों का वो फूल ही नहीं खिला समय के तुफान में उस सपने ने कहीं दम तोड़ दिया जिन्दगी की थपेड़ ने वो रास्ता ही मोड़ दिया दुनिया के ताने के डर से उस सपनों को ही छोड़ दिया जो कभी सोचा करता था कि मां मैं भी टाटा बिरला बनूँगा और मैं भी बहुत सारे पैसे कमाऊँगा क्योंकि तुम्हें तो यही सिखाए गया है ना कि पैसा कमाना आसान नहीं होता जब कुछ करने के कोशिस करते तो यही सुनने को मिलता है ना कि यह बाल धूप में ऐसे ही सफेड नहीं हुए जितना तुम्हारा उमर है अतना हमारा तजुर्बा है अरे टकली कराकर आग में झог दो सफेड बालों को और कबाड़ी में बेश दो सदुर्बे को इतना ही तजूरबा होता ना, तो आज वो यहां खड़े होकर free की advice नहीं दे रहे होते, बलकि किसी magazine और news paper के front page पे होते इतना ही तजूरबा होता ना, तो 20 रुपए किलो टमाटर के लिए पूरे market में नहीं गुमते, कि कहीं 2 रुपए सस्ता मिल जाए और बस में 12 साल के बच्चे को 5 साल बता कर भाड़ा नहीं कम करवा रहा है तजूरबा वैसे अच्छा मजा करते हैं अब एक इसकी बाते सुन रहा है उन लोगों की जिन्होंने अपनी जिन्दगी में कुछ उखाड़ा ही नहीं है जो लोग लोमड़ी बनकर भाग गए स्ट्रगल के आगे जो कभी सेर की तरह दहारा ही नहीं है ये लोग तुझे क्या सिखाएंगी कि पैसे कैसे कमाते हैं और अमीर कैसे बनते हैं एक बार जा और जहांक अपने घर में अपनी सोसाइटी में अपने सहर में है कोई ऐसा जो वो लाइब जी रहा है जो तु जीना चाहता है है कोई ऐसा जो उतना पैसा कमा रहा है जितना तु कमाना चाहता है है कोई ऐसा जो उस कार में गुमता है जिस कार में गुमने का तु सपना देखता है और साइद उसी कार की फोटो तेरे दिवार पे भी लगी हो है कोई ऐसा जिसने उतना नाम कमा लिया जितना तु कमाना चाहता है जितना तुझे चाहिए जहां के यार जहां कले पता चला कुछ, ये लोग जो तुझे फाल्तू की राय देने में लगे हैं कि ऐसा करो वैसा करो, कौन होते हैं ये लोग तुझे राय देने वाले, जब उन्होंने वो कभी हासी लेने किया, साज जिन्दगी में उतना पैसा कभी देखा ही नहीं, वो कार, वो नाम, कुछो बढ़ा, किसी की उकात नहीं है, जो तुझे रोक सके, किसी के रास्ते पर मत चलो, अपना रास्ता खुद बनाओ, और प्रूब कर दो इस नकली दुनिया को, कि तुम सही हो, और वो गलत, और अपने आप से ये वादा करो, क्यार जिन्दगी में चाहे कुछ भी हो लेकिन इनके जैसी जिन्दगी मेरी नहीं होगी, मैं इस नौ से पांच के खुटे में बनने के लिए नहीं पैदा हुआ हूँ, मैं किसी का नौकर बनने के लिए नहीं, बलकि अपने माबाप का राज कुमार और अपनी जिन्दगी का राजा बनने के लिए पैदा हुआ कदम पर बहाना करना पड़े अरे यार खिलोना बनता ही है तूटने के लिए बहाना करते हैं लोग कि बेटा खिलोना तूट जाएगा क्योंकि पैसे नहीं होते मजबूर होते हैं जिंदगी की थपेड़े से चूर चूर होते हैं तो यार पैन उठाओ और लिग दो अपनी कह मालिक नहीं